Hey guys and welcome back to another video आज में पास है Vivo V17 जिसका कैमरा टेस्टिंग करने में आया हूँ सुन्दर नॉसरी ये हुमायुटूम के जस्ट ओपोजेट है I think एक पहले भी कोई कैमरा रिप्यू यहाँ पे मैंने किया है not sure कौन सा स्मार्टफोन था So, अभी मैं कल कुछ low light samples लेने गया था दो locations पे वो मैं second part of the video दिखाऊंगा So, अभी के लिए यहाँ पे काफी beautiful location है कुछ samples में लूँगा photos, videos, सारे modes explore करेंगे and let's see कैसा result आता है अभी जो आप देख रहो यह front camera से है So, front में single camera है V17 में You can see the result मैं walk करते हुए sample ले रहा हूँ तो आपको idea लग जाएगा कैसा result हा रहा है with the stabilization अभी इसके rear camera का 1080p at 30 fps sample है अभी देखने में काफी अच्छा dynamic range है and यह अभी ultra wide angle lens है So, you'll get to see मैं काफी पास हूँ still काफी wide angle of view ले रहा है So, this is how it looks So, यह comparison है अभी ultra wide पे है तो आपको यह wide frame देख रहा है एक बर मैं standard mode पे जाता हूँ और देखने कितना difference आता है So, यह इसका standard angle of view काफी difference है रेर camera में wide angle में video option है काफी अच्छा है because अगर vlogging करते हो तो बहुत सही रहता है इस तरह से video shoot करना तो सबसे पहली चीज जो में को अच्छी लगी वो है रेर वीडियो मोड में wide angle camera का option because कहीं phones में आजकल आ रहा है कहीं में नहीं आ रहा V17 में है which is good अगर आप vlogging करते हो जैसे मैं अभी आपको samples दिखा रहा हूँ So, so wide angle में अगर आप शूट करते हो कैसा stabilisation आ रहा है अभी फोन में sample देखने में एको stabilisation काफी अच्छा लग रहा है आप लोग कमेंट करके बताना कैसा performance आ रहा है अभी और चीज चो में को इसके वीडियो में अच्छा लगा वो है कि इसका closest focusing distance बहुत पास जाता है just like the recent Vivo phones स्पेशली जब मैं 2X जूम करता हूँ वहाँ पे जो closest focusing distance है बहुत पास है यहां पे sample है you can see it for yourself अब इसमें एक चीज जो में को काफी सही लगी I think जब मैं U20 रिवियो कर रहा था उसमें भी यह चीज Vivo ने डाली है कि जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ में पास यहां पे option आइकन दिखता है कैमरा का इसको यूज करके वीडियो शूट करते टाइम मैं फोटो क्लिक कर सकता हूँ एक sample लेता हूँ I'll show you guys यह sample है जो अभी मैंने वीडियो शूट करते हुए without video pause की है मैं sample ले सकता हूँ तो यह में को सही लगा आपको pause करके दुबारा शूट नहीं करना पड़ेगा तो यह था front and back camera के features अब थोड़ा photography करते हैं लेची कैसा performance आता है अब यहाँ पर एक यह structure बना हुआ इसके कुछ sample shots लेते हैं and let's see standard और wide angle के कुछ samples लेकरता है तो अभी थोड़ा weather situation ऐसा ही कि cloudy है sun एकदम बाहर नहीं है but still even light है तो जो मैं samples ले रहा हूँ काफी evenly lit up रहेंगे but यहाँ पर कुछ samples की है अब और थोड़ा explore करते है अब इस structure के अंदर चलते है थोड़ा low light samples लेकते है so अभी मैंने यहाँ पर अंदर mostly wide angle shots ले थे screen में देखने में काफी impressive लग रहे है dynamic range बहुत अच्छा है मैंने खुद tap करके exposure adjust किया अब सारे auto mode में है distortion controlled है vignetting इतना मैं अभी ढंक से देखनी पाया looks good आप लोग जादा बेटर देख पा रहे हो तो और थोड़े अब मैं try करता हूँ macro shots and bokeh mode में so कुछ flowers वगएरा दिख रहे है वहां चलके shoot करते है अब यहां पे कुछ flowers और leaves है यहां पे मैं try करता हूँ कुछ bokeh mode में shots लेने का and let's see edge detection performance कैसा है अभी जो मैंने यहां पे bokeh mode में shots ले है edge detection में को परसनली काफी अच्छा लग रहे है even इतने complicated leaves और flowers की शेप में edge detection जितना अभी मैंने फोन में देख है काफी impressive है आगी आप लोग ज़्यादा बेटर देख पा रहे हो so comment and let me know आपको पोटेड मोड bokeh mode का परफॉर्मेंस कैसा लगा so इस पर्टिकुलर spot पे मैंने macro shots ट्राइक कर रहे थे and bokeh mode bokeh mode में को काफी अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा इसका edge detection and result बहुत अच्छा है all over bokeh का जो result है macro is decent, not that great में को macro कभी भी smartphone में पसंद आया any because बहुत soft images हो जाती है so almost सारे modes explore हो चुके है अब Ratandeep है उस comment हूं कहाँ पे है कुछ selfies और कुछ samples निकालते हैं portrait mode में using human subject फिर low light में shoot करेंगे अभी एक और काफी beautiful location है यहां तक में last time नहीं आया था यहां पे एक उच्छ samples try करते है इस side है और इस side पे भी है अभी यह दूसरी location है हुमायू टूम में आये है this is Isakhan टूम यहां बहुत बार आयों में review करने के लिए तो यहां पे कुछ samples ले रहे है I'll try normal wide angle video samples देखते हैं किया result आता है so अभी मैं इस monument के अंदर हूं structure के अंदर so पूरा low light है तो अभी front camera का idea लग जाएगा की जैसा performance है and कुछ shots एक बाले के देखता हूं उपर का इंट्रेस्टिंग चीज है so let's try some shots so अब मैं आया हूं दूसरी location पे low light के samples लेने के लिए तो अभी मैं थोड़े auto mode में shoot करूँगा थोड़े night इसका night mode में को try करना है थोड़े video samples and manual mode end में so देखते हैं थोड़े samples लेते हैं let's see कैसा result आता है आता है सब्सक्राइब अभी मैंने अभी मैंने अपने लाप्टॉप पे सारे इमजेज वीडियो सांपल्स देखे हैं देटाइम एंड लो लाइट सेच्वेशन में इन माइ ओपिनियन इसका कैमरा परफॉरमेंस इस रेली गुड स्पेशली इसका जो लो लाइट परफॉरमेंस है अगर एक चीज में को लगा जब मैं टाप कर रहा हूं यूजुली मैं टाप करके देन क्लिक करता हूं उस टाइम पे इतना अच्छा एक्सपोजर रीटिंग नहीं है पर अगर मैं अपने इस आप से एक्सपोजर स्केल को थोड़ा नीचे लाता हूं देन जब मैं इमेज क्लिक कर रहा हूं उसका edge detection में को बहुत अच्छा लगा जो बलर एफेक्ट है बहुत स्मूध है बहुत सूधिंग है इतना जादा अर्टिफिशल नहीं लगता talking about wide angle performance wide angle is also good थोड़ा soft image but I don't think अभी तक हुई इस रेंज में इसा smartphone है जो बहुत जादा sharpness images दे रहा हो wide angle में so all over I think it's a good smartphone मेरे हिसाब से अगर है 20,000 के असपास price होता तो यह काफी अच्छा option हो सकता था 23,000 और चोर में भी अगर कुछ discount हो गया रहा करके उतने का आता है it could be a great option and by the way यह भी जो अभी मैं वीडियो शूट कर रहा है V17 से है एक single tube light आगे आगे आपको एक reflection में दिख जाएगा that's all the light available so आप उसका भी performance देख सकते हो थोड़ा इंडोर्स कैसा perform करता है anyways अब मैंको इसका camera comparison करना है जो बाखी smart phones है 20-25 दार के बीच में आप comment करके बताना किसके साथ comparison किया जाए I'll try to arrange and उसका में video ले आऊंगा so I hope ये video अच्छा था अगर अच्छा लागा do leave a comment subscribe अगर आपने अभी तक नहीं किया है I'll see you in the next video तब तक take care and keep clicking